अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज का हमारा जो टॉपिक है अ, वो numerical integration है। अ, इससे पहले आपने प्रीवियस क्लासेस के अंदर जो integration पढ़ी हुई है उसमें हम लोग एक इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए डिफरेंट methods इस्तेमाल करते थे। उन तमाम methods को हम लोग एनालिटिकल methods का नाम देते हैं। अ, उन methods में आप लोग क्या करते थे, फार्मूलाज यूज़ करते थे, सब्स्टिट्यूशन का मेथड अप्लाई करते थे, इसके अलावा integration बाय पार्ट्स वाला काम करते थे। सो इस तरह के कम methods को अप्लाई करते हुए हम लोग integration परफॉर्म करते थे। वो जो integration थी उसमें हमें derivation का प्रोसेस से गुजरना पड़ता था, तो then हमारे पास एक आंसर आता था और वो जो आंसर होता था integration का वो हमारे पास एग्जैक्ट आंसर होता था। एग्जैक्ट से मुराद अगर किसी आंसर किसी क्वेश्चन का आंसर जो है integration का वो टेन आना चाहिए, तो एनालिटिकल methods के ज़रिए जो आप लोग पहले अप्लाई करते थे तो उनके ज़रिए उसका जो आंसर है वो टेन ही आ, आएगा। लेकिन उसमें आपको एक प्रॉपर जो है ना स्टेप से गुजरना पड़ता था derivation वाले। और सपोज किया अगर आपके पास फंक्शन जो है जिसकी जिसको आपने इंटीग्रेट करना है वो बहुत ज़्यादा कम्प्लेक्स है, तो then integration by parts वगैरह को अप्लाई करते हुए आपको वो उसका सोल्यूशन ड्राइव करना पड़ता था। लेकिन बाज़ औक़ात वो formula इतना कम्प्लेक्स होता था कि आपको दो तीन चार दस मरतबा भी integration by parts apply करना पड़ती थी ताकि आप उसको सिंप्लीफाई कर सकें। सो फॉर that से कि हम लोग जो है ना एनालिटिकल कैलकुलेशन से बचने के लिए क्या करते हैं, numerical methods को देखते हैं जिनकी मदद से हम लोग integration परफॉर्म कर सकें। उनमें आज के lecture के अंदर हम लोग उन numerical integration techniques को डिस्कस करेंगे। But before that let's discuss कि आपके पास जो इंटीग्रल है वो एक जो इंटीग्रल की टाइप है वो आपके पास definite integral कहलाता है। Definite integral बेसिकली हम लोग जो इंटीग्रल है वो कुछ इस फॉर्म का होता है कि आपको लोअर लिमिट और अपर लिमिट integration की दी होती है और यहाँ पे आपके पास फंक्शन है और फंक्शन सपोज एक्स डिपेंडेंट है तो हमने एक्स के लिहाज से उसको इंटीग्रेट करना था। इस इंटीग्रल का क्या मतलब है कि अगर हम लोग इस एफ ऑफ एक्स को अलोंग वाई एक्सिस रखें और एक्स को अलोंग एक्स एक्सिस रखें और इसको प्लॉट करें, सपोज उसकी जो कर्व आती है वो ये वाली है, तो जब हम लोग इसको कैलकुलेट करते थे इस इंटीग्रल को तो वो बेसिकली इस कर्व के जो नीचे एरिया आता था उसकी कैलकुलेशन होती थी। ठीक है, अगर सपोज किया ये एक्स डिपेंडेंट था तो एक्स के लिहाज से एरिया आ जाएगा। सिमिलरली अगर ये फंक्शन सपोज किया जी वाई डिपेंडेंट है तो then According to those limits of y उसका जो area होगा वो area under the curve कुछ इस तरह से होगा। सो सिंपल इंटीग्रल जिसमें हमें यहाँ पे लिमिट्स नहीं दी होती, उसका आंसर आपके पास एक integration परफॉर्म करने के बाद आंसर जो है वो एक फंक्शन की फॉर्म में ही आएगा। Uh, लेकिन जब हमें ये लिमिट्स दी होती हैं तो आफ्टर integration हम ये लिमिट्स पुट करते हैं तो इसका जो आंसर आता है वो एक नंबर की फॉर्म में आएगा और उस नंबर को हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, इस फंक्शन की जो कोरस्पॉन्डिंग कर्व है उसके नीचे जो area होगा वो कैलकुलेट हो रहा होगा। ठीक है, सो होपफुली आपको definite integrals की समझ आ गई होगी। सो नॉर्मली हम लोग जब numerical integration परफॉर्म करते हैं तो वो indefinite integrals के ऊपर ही अप्लाई करते हैं। So we will discuss one by one those techniques of numerical integration, just like कि आपके पास numerical integration जो कि हम लोग definite integrals के ऊपर अप्लाई करते हैं और वो बेसिकली क्या करके देते हैं आपको area under the curve calculate करके देते हैं। सो, हम लोग क्या करते हैं, जो सपोज किया definite integral के अंदर हमें जो लिमिट दी होती है फंक्शन की, जैसे अगर आप लोग यहाँ पे अज्यूम करें तो यहाँ पे आपके पास फंक्शन ए टू लिमिट जो दी हुई है वो ए से बी तक दी हुई है। हम लोग इस ए से बी को एन इंटरवल्स के अंदर डिवाइड करते हैं। ए से बी को क्या करते हैं, एन इंटरवल्स के अंदर इस तरह से डिवाइड करते हैं कि जो पहली टर्म है, लिमिट है उसको हम लोग एक्स not का नाम दे देते हैं, फिर उसके बाद दूसरी जो वैल्यू है उसको x one, x two, x three and so on, x n minus one. जो लास्ट वैल्यू होती है इंटरवल्स में डिवाइड होने के बाद उसको हम लोग बी का नाम देते हैं, जो कि आपके पास अपर लिमिट होती है। जब हम लोग इस trapezoidal rule को अप्लाई करते हैं तो that is basically a formula. उसमें हम लोग क्या करते हैं, वो जो गिवन फंक्शन होता है integration का, उसमें एक्स not की वैल्यू पुट करते हैं तो यहाँ पे आपके पास f f of x naught की वैल्यू आ जाएगी। सिमिलरली हम लोग जो एक्स एन की वैल्यू जो कि बी के इक्वल होगा वो पुट करेंगे तो आपके पास जो फंक्शन की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी। और यहाँ पे वो बेसिकली ये जो फर्स्ट टर्म है और ये आपके पास यहाँ पे लास्ट टर्म होगी। First term x naught based function की वैल्यू और x naught x n based की बेस्ड वैल्यू ऑफ फंक्शन वो आपके पास फर्स्ट और लास्ट टर्म्स आ जाएंगी और उनको हम लोग एज it is add करेंगे। बाकी रिमेनिंग जितनी भी टर्म्स होंगी, एक्स वन के ऊपर फंक्शन की वैल्यू प्लस एक्स टू के ऊपर फंक्शन की वैल्यू प्लस एक्स थ्री के ऊपर फंक्शन की value and so on x n minus one तक फंक्शन की जो वैल्यूज होंगी उनको प्लस करेंगे और एट the end उसको क्या करेंगे, टू पे मल्टीप्लाई करवा देंगे। और इसी को हम लोग एक्सपेंड भी कर सकते हैं। दो तरीके हैं इसको एक्सपेंड करने के। आप इसको एस बाई एस जो है वो बेसिकली इंटरवल है एक्स not और एक्स वन के दरमियान, जो कि आपके पास कांस्टेंट ही रहेगा। इसका नीचे formula है उसकी तरफ मैं आता हूँ। सो, इसको हम लोग एक्सपेंड भी कर सकते हैं, f of x naught as it is, f of x n आपके पास यहाँ पे मैंने शुरू में लिख लिया है क्योंकि इनके साथ आपके पास ये सिंपल एडिशन है दो दो वैल्यूज़ की, तो उसको यहाँ पे रख दिया। फिर उसके बाद ये टू फार्मूले का आ गया, तो आई की वैल्यू वन से लेके एन माइनस वन तक था, वन से लेके एन माइनस वन तक जाना था, तो यहाँ पे f of x one plus f of x two plus f of x three and so on f of x n minus one आ जाएगा। इसी फार्मूले को हम लोग इस तरह से भी अरेंज कर सकते हैं, टू अगर कॉमन लें तो इन दोनों के नीचे टू डिवाइड हो जाएगा, यहाँ से टू बाहर आ जाएगा और टू नीचे डिवीजन वाले टू के साथ कैंसिल होके इस फार्मूला को हम लोग इस तरह से भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब एच कैसे कैलकुलेट किया करना है, जो आपके पास लिमिट्स दी होती हैं, ये अपर लिमिट है, ये लोअर लिमिट है, upper limit minus lower limit, और जितने आपने उसके दरमियान इंटरवल करने हैं, सपोज दस करने हैं, पंद्रह करने हैं, बीस करने हैं, दो करने हैं, पाँच करने हैं, जितने भी इंटरवल्स करने हैं वो एन की वैल्यू है। तो यहाँ से आपके पास एच की वैल्यू आ जाएगी। एक्स जीरो जो है वो ए की इक्वल है, जैसा कि यहाँ पे भी डिफाइन किया हुआ है, और एक्स एन जो है वो बेसिकली किस चीज़ की इक्वल है, बी के इक्वल है। और यहाँ से हम लोग एक्स की successive values, next values calculate कर सकते हैं। एक्स ज़ीरो जो होगा वो ए की इक्वल होगा, आई की वैल्यू ज़ीरो होगी तो ये टर्म क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। आ, फिर उसके बाद एक्स वन जो होगा a plus one into h, h जो स्टेप साइज होगा तो आपके पास बेसिकली एक्स वन आ जाएगा, फिर एक्स टू आ जाएगा, और इसको अब हम लोग फर्दर एग्जांपल्स के अंदर देखेंगे। फॉर trapezoidal rule एन की वैल्यू हम लोग कुछ भी रख सकते हैं, मतलब n could be even odd and small और लार्ज नंबर। और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जितनी एन की ज़्यादा वैल्यू आएगी उतना इस इंटीग्रेशन का आंसर जो है एग्जैक्ट के करीब करीब होगा। मतलब अगर सपोज कि आप एन की वैल्यू रखते हैं पाँच, तो एनालिटिकल इंटीग्रेशन का आंसर जो टेन आ रहा था, तो पाँच एन की वैल्यू पाँच रखने से numerical integration यानी ट्रेपेजॉइडल के जरिए उसका सपोज आंसर आएगा नाइन पॉइंट टू आता है सपोज, या टेन पॉइंट फाइव आता है। तो जब आप एन की वैल्यू ट्वेंटी करेंगे तो इसका आंसर जो है वो टेन के मज़ीद करीब हो जाएगा, नाइन पॉइंट एट हो जाएगा आंसर। तो जितना एन की वैल्यू ज़्यादा होगी उतना आपके पास जो आंसर है वो एक्यूरेट आएगा। सो नेक्स्ट अब हम लोग एक एग्जांपल सॉल्व करते हैं। Apply the trapezoidal rule step by step to compute the integral f of x is equal to x square over the interval 0 to 2 with n is equal to 20 sub intervals. अब इसी स्टेटमेंट को अब हमने देखना है, यानी कि एफ ऑफ एक्स हमें एक्स स्क्वायर के इक्वल दिया हुआ है और लिमिट्स हमें जीरो से टू तक दी हुई, यानी कि ए आपके पास जीरो है और बी आपके पास टू है और एन की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी है। तो यहाँ से अगर एच निकालना है तो two minus zero b minus a over n, two minus zero over twenty, तो ये आपके पास वन ओवर टेन और पॉइंट वन बच जाएगा। अब हमने पॉइंट्स जनरेट करवाने हैं। एक्स जीरो जो है वो जीरो के इक्वल है और <clears throat> एक्स वन किस चीज़ के इक्वल आ जाएगा according to this formula Formula क्या था आपके पास, ए प्लस आई एच है, तो x one will be equal to A जो कि जीरो के इक्वल है, आई किस चीज़ के इक्वल है, वन के इक्वल, और एच की वैल्यू कितनी है, पॉइंट वन, तो वन इंटू पॉइंट वन क्या हो जाएगा, पॉइंट वन, तो एक्स की, एक्स वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, पॉइंट वन आ जाएगी, ठीक है। अब उसके बाद पॉइंट वन आ जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप के अंदर आई की वैल्यू टू होगी तो एच की वैल्यू पॉइंट वन है, तो इस formula के अंदर जब ए की वैल्यू जीरो पुट करेंगे, आई की वैल्यू क्या है आपके पास टू और एच की वैल्यू पॉइंट वन है, तो टू इंटू पॉइंट वन क्या हो जाएगी, पॉइंट टू, तो x two will will be equal to point two आ जाएगा। एंड सो ऑन इस तरह से x three will be equal to point three, x four will be point four and so on, x जो ट्वेंटी होगा वो टू के इक्वल हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, इस फंक्शन की वैल्यू एक्स जीरो के ऊपर कैलकुलेट करनी है, एक्स वन के ऊपर कैलकुलेट करनी है, एक्स टू के ऊपर कैलकुलेट करनी है and so on x twenty के ऊपर वैल्यू कैलकुलेट। एक्स जीरो के ऊपर जब कैलकुलेट करेंगे तो जीरो का square according to this zero आएगा, पॉइंट वन का square point zero one, point two का square point zero four and so on, two का स्क्वायर फोर आ जाएगा। तो ये आपके पास तमाम फंक्शन की वैल्यू आ गई हैं। अब इसको हमने क्या करना है, आ, अपने फंक्शन के अंदर इंप्लीमेंट करना है जो कि Trapezoidal Rule था, h by two f of x naught f of x n. तो इसका मतलब है पहली और आखिरी टर्म को हमने एज इट इज ऐड करना है। जो पहली और आखिरी टर्म है उसको पहली टर्म किसी जीरो के इक्वल है और एफ ऑफ एक्स ट्वेंटी आपके पास फोर के इक्वल है, तो यहाँ पे इन दोनों को ऐड करेंगे तो आंसर आपके पास फोर आ जाएगा। इसके अलावा आपके पास एन ट्वेंटी है तो वन से लेके ट्वेंटी माइनस वन क्या हो जाएगा नाइनटीन, तो एफ ऑफ एक्स आई यानी कि एक्स वन से लेके कहाँ तक जाएगा, एक्स नाइनटीन तक जाएगा। इन तमाम वैल्यूज़ को सम करेंगे और उसको टू से मल्टीप्लाई करवा देंगे, और जब इन फार्मूलाज को ये वैल्यूज़ यहाँ पे पुट करके इस इंटीग्रल को सॉल्व करेंगे तो आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, two point six seven zero आ जाएगी। और जब इसको एनालिटिकली सॉल्व करेंगे तो पावर नीचे, पावर में से कम, एक्स थ्री बाई क्या आ जाएगा थ्री, और लिमिट्स पुट करेंगे तो एट बाई थ्री आ जाएगा, और इसका आंसर क्या आ गया two point triple six seven आ गया। और एरर कितनी आएगी, अगर इसमें से इसको माइनस करें तो आपके पास answer zero point zero zero three three आ गया। और इस एरर को हम लोग मजीद रिड्यूस कर सकते हैं, अगर एन की वैल्यू ट्वेंटी की बजाय हम लोग सपोज किया फोर्टी, फिफ्टी या हंड्रेड कर दें तो देन ये जो आंसर है वो जो है ना ज़्यादा एक्यूरेट हो जाएगा, मतलब ज़्यादा डेसिमल प्लेसेस तक ये मैच करना शुरू हो जाएगा। और बाय द वे क्योंकि अभी हम लोग इस कोर्स में सीख रहे हैं चीज़ें, तो इसमें हमें ये महसूस हो रहा है कि ज़्यादा वैल्यूज़ बढ़ाने से हमें कैलकुलेशंस भी तो ज़्यादा करनी पड़ेंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। जब हमने बेसिकली ये formula कंप्यूटर के ऊपर इम्प्लीमेंट करना है और जब उसके अंदर इम्प्लीमेंट करना है तो देन उसके लिए चाहे एन की वैल्यू टू हो, ट्वेंटी हो, हंड्रेड हो, थाउजेंड हो, तो वो विद इन सेकेंड्स ही ये वाले formula अप्लाई करके कैलकुलेशन करके आपको दे देगा, ठीक है। अब मज़ीद एक और एग्जांपल देखते हैं <clears throat> Trapezoidal Rule की ही, compute the integral f of x sine over the interval zero to pi Using trapezoidal rule with n is equal to twenty sub intervals. यानी कि लिमिट ए आपके पास ज़ीरो आ गया, बी आपके पास पाई आ गया और एन की वैल्यू ट्वेंटी आ गई। एच कैलकुलेट करना है तो pi minus zero over twenty, तो पाई बाई ट्वेंटी आ गया, तो एक्स की ज़ीरो आ गया। और similarly x one will be equal to pi by twenty, x two will be equal to two pi by twenty and so on, x twenty will be equal to pi. तो आपने एफ ऑफ एक्स नॉट की ज़ीरो के ऊपर जो कि ज़ीरो आ जाएगी, एफ ऑफ एक्स वन के ऊपर साइन पाई बाई ट्वेंटी की value and so on, f of x two sine two pi by twenty and so on, f of x twenty के ऊपर sine pi will be equal to zero. तो इन वैल्यूज़ को हमने क्या करना है, इस फंक्शन के अंदर पुट करना है, पहली और आखिरी को ऐड करवा देना है और दरमियान वाले तमाम को ऐड करवा के उसको टू से मल्टीप्लाई करवाना है। तो आपके पास जो आंसर आएगा उसको फाइनली पुट करने के बाद <clears throat> जो ट्राइपोजॉइडल के रूल के जरिए आंसर आएगा one point nine nine five nine की इक्वल आ जाएगा। और जब आप इसको एग्जैक्ट को इंटीग्रेट करेंगे साइन की क्या आ जाएगी, कॉस, और लिमिट जब पुट करेंगे तो one minus into minus one आपके पास क्या आ जाएगा, टू के इक्वल आ जाएगा। तो टू में से इसको माइनस करेंगे तो आपके पास अराउंड एरर जो है वो zero point zero zero four one की इक्वल आएगी। अ, ये बेसिकली मैंने कैलकुलेशंस नहीं की, ये मैं कैलकुलेशंस आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ ताकि आप लोग, अ, इसको परफॉर्म कर सकें। यहाँ पे स्लाइड्स के अंदर वो कैलकुलेशन इस तरह से परफॉर्म करना, अ, पॉसिबल नहीं है। मैं फ्यूचर, अ, एग्जाम्पल्स के अंदर उन, अ, कैलकुलेशंस को शो भी करवा दूंगा। होपफुली आपको trapezoidal rule अप्लाई करना समझ आ गया होगा। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। सो, एक और फर्दर एग्जांपल है सॉल्व की हुई है। आपके पास फंक्शन है एल एन एक्स और लिमिट्स जो दी हुई हैं वो वन से लेके थ्री तक दी हुई हैं, ट्वेंटी सब इंटरवल्स हैं। अगेन एच की वैल्यू आपके पास पॉइंट वन आ जाएगी, a will be equal to three, b will be, a is equal to one and b will be equal to three, n की वैल्यू ट्वेंटी आ जाएगी। तो आपके पास एक्स नॉट वन की इक्वल आ जाएगा, x one will be equal to one point one point one, one point two and so on, चलते चलते आपके पास x twenty will be equal to three. तो इनके ऊपर आपने f, f of x naught, f of x one, f, f of x twenty की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और उन तमाम वैल्यूज़ को इस formula के अंदर पुट करना है। तो आपके पास जो <clears throat> trapezoidal के जरिए आंसर आएगा वो one point two nine five three की इक्वल होगा और जो एग्जैक्ट आंसर आएगा वो one point two five two nine five eight की इक्वल आएगा। और जब इनका डिफरेंस लेंगे तो answer will be equal to zero point triple zero five six के इक्वल आएगा। सो अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग ग्रुप के अंदर पूछ सकते हैं। आ, बाकी टेक्निक्स को भी मैं इसी तरह से इम्प्लीमेंट कर दूंगा, आ, आप लोगों के सामने डिस्कस कर दूंगा। सो अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग पूछ सकते हैं।